ओम गं गणपतये नमः। जय माँ तारा। parashar jyotirvigyan में आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम मकर सक्रांति के विषय में वार्ता करते हैं। मकर सक्रांति प्रतिवर्ष 14 जनवरी को मनाई जाती है। इस दिन सूर्य धनु राशि से मकर राशि के अंतर्गत संक्रमण करते हैं। सूर्य यहाँ अपने पुत्र शनिदेव की राशि में स्थानांतरित होते हैं और यह समय बड़ा ही उत्कृष्ट मनाया जाता है। ज्योतिषीय मतगणना के अनुसार शनि सूर्य के शत्रु ग्रह हैं। सूर्य शनि से शत्रुता नहीं रखते, परंतु शनि का भाव सूर्य की शत्रुता में रहता है। शनि अपने पिता के प्रति पैतृक भाव अवश्य रखते हैं, परंतु अन्य स्थितियों में ज्योतिषीय मतगणना के अनुसार शनि और सूर्य की शत्रुता प्रत्यक्ष है। मकर सक्रांति के पर्व पर जिन लोगों के जन्म स्थान अथवा गोचर आदि में सूर्य की स्थितियां नकारात्मक होती हैं, मकर राशि के संक्रमण में उन लोगों को कष्ट की स्थितियां अवस्थित होती हैं, कष्ट की स्थितियां प्रदर्शित होती हैं। सर्व समाज को इस समस्या से निवृत्त करने के लिए मकर सक्रांति का पर्व मनाया जाता है। सूर्य पृथ्वी के अधिकतर तत्वों पर अपना आधिपत्य रखते हैं, स्वामित्व रखते हैं। सूर्य हमारे आत्मा के देवता हैं। सूर्य की शक्ति से ही मानव जीवन, पृथ्वी का समस्त जीवन, प्राणी, वायुमंडल एकाग्रचित होता है, अग्रसर होता है, विकास मार्ग की ओर प्रदर्शित होता है। पृथ्वी भी सूर्य की उष्मा से ही सारी ऊर्जा को प्राप्त करती है। सूर्य का ऐसी अवस्था में नकारात्मक स्थिति में चला जाना कष्ट की स्थितियों को प्रदर्शित करता है। यही समय अधिकतर ठंड की वृद्धि का, शरद की वृद्धि का भी होता है। सूर्य अपने तत्वों को मुखरता से प्रदर्शित मानव समाज, जंतु समाज, प्राणी समाज, पृथ्वी के सभी तत्वों पर प्रदर्शित कर सकें, इसलिए मकर सक्रांति का पर्व मनाया जाता है। और इस मकर सक्रांति के पर्व पर स्नान, दान, ध्यान, यज्ञ, पूजा आदि की सकारात्मक स्थितियों को उत्पन्न किया जाता है, जिससे मंत्रों की ऊर्जा सूर्य को प्राप्त हो और सूर्य प्रबलता से पृथ्वी के सभी तत्वों को पुष्ट कर सके। इस दिन मानव समाज में खिचड़ी, उड़द की दाल और चावल की खिचड़ी का दान करना बड़ा ही उत्तम माना गया है। यह तत्व भी सूर्य और शनि की एकाग्रता की स्थिति को प्रदर्शित करते हैं।
जहां सूर्य सभी देवताओं के अधिपति हैं तथा इनका प्रतिनिधित्व चावल करता है, वहीं शनि का प्रतिनिधित्व उड़द की दाल करती है। यह सर्व समाज को प्रदर्शित है कि शनि देवता को उड़द की दाल प्रसन्न करती है। इन दोनों को मिश्रित करके दान करने से सूर्य और शनि दोनों की स्थितियों को सकारात्मक ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। इसके साथ साथ तिल तथा गुड़ का मिष्ठान, जिसे रेवड़ी के नाम से प्रसिद्ध है, वह भी दान किया जाता है। तिल भगवान विष्णु से उत्पन्न हुआ हुआ एक पदार्थ है। यह सभी देवताओं को प्रिय है, सभी देवताओं को पुष्ट करता है और गुड़ का मिष्ठान्न पुष्टिदायक है। इस तरह इन दानों को करने से मकर सक्रांति के पर्व पर सूर्य तथा शनि से संबंधित होने वाली नकारात्मक ऊर्जाओं की निवृत्ति होती है। अब वार्ता करते हैं कि मकर सक्रांति के पर्व पर जातकों को किन किन विषयों पर ध्यान देना चाहिए, किन किन उपायों को करके वो अपने पूरे वर्ष की स्थितियों को अनुकूल बना सकते हैं। मेष राशि के जातकों को मकर सक्रांति के समय, मकर सक्रांति के पर्व पर गुड़ का दान करना चाहिए। इसके साथ साथ गेहूं का दान कर सकते हैं। यह इनके लिए बड़ा अनुकूल है और वर्ष भर आपको सूर्य तथा शनि की स्थितियों से मुक्तता प्रदान करेंगे। वृषभ राशि के जातकों को इस दिन घी का दान करना चाहिए। मिथुन राशि के जातकों को इस दिन तुलसी के वृक्ष को पोषित करना चाहिए, जल आदि अर्पण करना चाहिए। कर्क राशि के जातकों को दुग्ध का दान देना चाहिए। सिंह राशि के जातकों को लाल अनार भगवान शंकर के शिवलिंग पर चढ़ाना चाहिए। कन्या राशि के जातकों को घास आदि का चारा जानवरों को अर्थात गौ को या फिर गौ वंश को देना चाहिए। तुला राशि के जातकों को इस दिन दही का दान देना चाहिए। वृश्चिक राशि के जातकों को इस दिन गेहूं, गुड़ तथा चने का दान देना चाहिए। धनु राशि के जातकों को इस दिन बेसन के लड्डू का दान देना चाहिए तथा मकर राशि के जातकों को उड़द और कुंभ राशि के जातकों को इस दिन तिल का दान करना चाहिए, काले तिल का। मीन राशि के जातकों को इस दिन गाय के घी का दान करना चाहिए। ये सभी दान खिचड़ी अर्थात उड़द की दाल और चावल की खिचड़ी से भिन्न दान हैं। सभी राशि के जातकों को उड़द की दाल तथा चावल की खिचड़ी दान करनी चाहिए। इससे इनका वर्ष भर का समय अनुकूल व्यतीत होगा तथा सूर्य तथा शनि से संबंधित समस्याओं से निवृत्ति प्राप्त होगी। शुभम भवतु। भगवती माँ तारा आपका कल्याण करें।